तो student बात करते हैं एक और important integral की, इस integral में ये पता होना चाहिए कि sec x equals to होता है, बन अपन, cos x and sin 2x equals to होता है, to sin x, cos x. लेकिन, दो formulae और पता होने चाहिए, sin 2x के, sin 2x equals to होता है, sin x plus cos x का whole square, minus 1, आपर a plus b का, और square apply करें के, तो क्या आजोगे, sin square x plus cos square x plus 2, sin x cos x minus 1, इसकी value होती है, 1 plus, ये 2 sin x cos x, sin 2x लिखी सकते हैं, minus 1 है, ये, cancel out, in the same way, sin 2x का equal formula होता है, 1 minus, sin x minus cos x का whole square, इसको ऐसे विलिखते हैं, 1 minus cos x minus sin x का whole square, ये भी a minus b का whole square लिखें हैं ये, b minus a का whole square, इस तरह से ये, sin x minus cos x भी होसकता हैं, cos x minus sin x भी दिखा जा सकता है, now, come to the question, dx upon, sin x, sec x को लिख सकते हैं, 1 upon, cos x, ये, सिम लिखें के solve परेंगे, तो कितना हो जाएगा ये, cos x, dx over, sin x, cos x प्लेस, 1, sin x प्लेस, cos x किस फॉर्मूले में आता हैं, sin 2 x में, के बल्ट 2 नहीं है, तो 2 से multiply कर देंगे, यहां भी हो, इस तरह से, तो इसको solve परेंगे, कितना आ जाएगा, 2 cos x, over, ये तो हो जाएगा, sin 2 x, 2 बन गया 2, बात में 2 हैगा, वह उपर आ चुपा है, अब sin 2 x के दो फॉर्मूले इसमें, लगने वाले हैं, लेकिन किस तरह से लगेंगे, अब नीचे sin 2 x हो, उपर 2 cos x हो, cos x को अलग अलग कर दिया जाता है, इस तरह से cos x, plus cos x, अब sin 2 x के दो फॉर्मूले बताये थे, एक मोथा sin x माइनस cos x, एक में cos x माइनस sin x, तो वही करना पड़ेगा, cos x plus sin x बनाना पड़ेगा, एक plus sin x यहां कर दिया, तो यहां पर, minus sin x, अब नीचे upon में जो है, उसको दोनों के साथ LC हम बाट देंगे, यहां लिख देंगे sin 2 x plus 2, यहां भी लिख देंगे sin 2 x plus 2, अब दो इंट्रिगेशन होगा इसमें, अलग-अलग कर देंगे इस तरह से, अब जब उपर प्लस, इसे लिखाओ cos x plus sin x, तो फॉर्मूले लगे का माइनस बाटा, आईए देखते हैं किस तरह से, उपर लिखाओ cos x plus sin x, dx, अब साइन 2 x को लिखेंगे, माइनस वाले फॉर्मेट होएं, इसको लिख सकते हैं, 1 minus sin x minus cos x का, all square, अब जब यहां, minus 1 cos x minus sin x, dx, अब इसको लिखेंगे, प्लस वाले फॉर्मेट होएं, वैसे लिख सकते हैं, प्लस वाले फॉर्मेट होएं, sin x plus cos x का all square, minus 1, तो ऐसार क्यों दिखाओ है, क्योंकि यह substitution का question बन चुका है, तो sin x minus cos x को t मानेंगे, तो उपर अपने आप dt बन जाएगा, देखें, sin x minus cos x equals to t, sin x का difference is in cos x, cos x का minus sin x, तो plus sin x, dx equals to dt, अच्छा वहां देखते हैं, sin x plus cos x को, अब t तो मान चुके हैं, कुछ और मानने बाई मान लेते हैं, sin x का होजाएगा cos x, cos x का minus, sin x, dx equals to dy, उपर देखो dy कन गया, यहां पर, cos x minus sin x, यहां cos x plus sin x, यह dt हो चुका है, तो ना reduce to, aptitude form, तो यह होजाएगा 1 minus t square plus 2, यहां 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 यहां, स्थो और स्थो, यहां यह अगा plus 2, यहां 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 कितना, y square minus 1, oh plus 2, yवहां या कितना, y square plus, 1, 2 minus 1, कितना होता है, पकुछ फोर्मूल्य, यहां यहां अगा, a square minus x square equals to 1 upon 2a log of mod and dx over 1 plus x square 10 inverse x plus c इनी formula का use करेंगे यह ज़िएगर dt over यह 3 को लिखेंगे root 3 का square minus t square यह ज़िएगर dy upon इसको ले सकते हैं minus करेंगे प्लस था है यहापर 1 plus y square यह ज़िएगर बन अपन 2a की ज़िएगर root 3 log of mod a plus x and a root 3 plus t upon root 3 minus a plus e ज़िएगर 10 inverse y and plus c 1 upon 2 root 3 log of root 3 t की value रख देंगे t की value है sin x minus cos x y की value है plus बादी t की ज़िएगर sin x minus cos x plus sin x minus cos x upon root 3 plus sin x minus cos x plus 10 inverse y की ज़िएगर रख देंगे value y की ज़िएगर रख देंगे value y की ज़िएगर sin x plus cos x let's see very easy question की ज़िएगर